नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, कई प्रकार की जानकारी इस वीडियो में, एंड तक बने रहें। CET से संबंधित जानकारी दूंगा, कुछ स्पेशल जानकारी है और उससे अलग एक बड़ी भर्ती है जिसका आज रिजल्ट क्लियर किया गया है, जिनकी ज्वाइनिंग हो गई थी। कुछ ऐसे हैं जो बाहर हो गए हैं, कुछ ऐसे हैं जो नए साथी आए हैं, लेकिन उलटफेर काफ़ी हद तक ज़्यादा देखने को मिला है, क्योंकि कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल अच्छे ठीक ठाक नंबर थे वो भी बाहर हो गए हैं। कुछ साथियों को मेरे पास मैसेज आ रहे हैं, तो भाई ये सरकार का काम है, सरकार ही जाने इसके बारे में कैसे रिजल्ट बनाया, कैसे क्या हुआ है। वो है आपकी क्लर्क की भर्ती जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी है। आगे एक और बड़ी भर्ती है भाई, एक और बड़ी भर्ती है जिसका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। एएलएम की भर्ती की हम बात करें तो जिनका सिलेक्शन हो गया, ये सोच कर ना चले भाई, जो जानकारी मिल रही है उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं कि एएलएम की भर्ती में भी कुछ बच्चों के मैसेज आ रहे हैं या फिर ये भी एक मुद्दा उठ रहा है कि कुछ क्वेश्चन गलत बताए जा रहे हैं, अलग अलग आंसर माने गए हैं। तो मैं कह सकता हूं कि जिनका सिलेक्शन हो गया एएलएम भर्ती में, उनका भी आगे कोई भविष्य मुझे सुरक्षित नज़र नहीं आ रहा है। हो सकता है कि जो बच्चे एक दो क्वेश्चन की वजह से गलत तरीके से बाहर हो गए हैं वो कोर्ट केस करेंगे भाई, ठीक है ना। इस भर्ती पर भी मुझे लगता है आगे उलटफेर देखने को मिल सकता है, बाकी समय बताएगा। जो जानकारी थी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है भाई, उलटफेर जो भी है देखने को मिल सकता है। एक और मैं आपको जानकारी दे रहा हूं कि वो है आपकी CET. CET भर्ती का अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूं, पहले भी हमने वीडियो डाली, अभी कोई एग्जाम की संभावना नहीं है और उम्मीद यही है कि अगस्त से पहले कोई चांस नहीं है बिल्कुल भी। लेकिन अब मैं आपको एक और जानकारी दे रहा हूं कि जो एनटीए के साथ, नेशनल टेस्ट एजेंसी के साथ जो करार होना था हरियाणा सरकार का, अभी वो क्लियर नहीं हुआ है, करार नहीं हुआ, लेकिन उम्मीद मुझे ये लग रही है, जो जानकारी निकल कर आ रही है, बाकी इस पर अभी हम कुछ नहीं कहेंगे, हो सकता है कि आपका एग्जाम HSSC भी ले सकता है। बाकी एक जानकारी हमने आपको दी है, बाकी अभी पुख्ता सबूत नहीं है इसके, लेकिन कंफर्म हो जाएगा कुछ दिन में। मैं कह सकता हूँ कि वन वीक या दस दिन में ये चीज़ें क्लियर होने के पूरे पूरे चांस है भाई, ठीक है। वैसे तो एनटीए तो आपका लेगा ही लेगा, कैलेंडर भी जारी करता है एनटीए, तो अपना पैटर्न भी बताता है, लेकिन उम्मीद यही है कि हो सकता है कि उसके पास समय ना होकर HSSC खुद इस एग्जाम को करा सकता है। जो जानकारी मिल रही है अभी पुख्ता सबूत नहीं है, पहले मैं आपको बता रहा हूँ। और जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं उनको मौका दिया जाएगा। उससे पहले सभी भर्तियों के लिए यानी कि नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, किस डिपार्टमेंट में कितनी पोस्ट आएंगी। साथ के साथ जिन्होंने अभी दसवीं बारहवीं के पेपर दिए हैं उनको भी मौका देगी सरकार, क्योंकि उनका भी रिजल्ट आएगा, वो भी यानी कि आवेदन कर पाएंगे। तो ये भी उनके लिए एक अच्छी खबर हम बता रहे हैं, क्योंकि उन्हें भी सरकार मौका देगी, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करेगी सरकार तो वो बच्चे इस भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो सकते हैं। तो ये कुछ जानकारी थी आपके साथ शेयर कर दिया यार। फिर जिनका आवेदन नहीं हो पा रहा है, जो लिंक एक्टिवेट हुआ है उस पर नहीं कर पा रहे हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है, फिर से मौका मिलेगा। तो कुछ जानकारी थी आपके साथ शेयर कर दिया है। बाकी एएलएम की भर्ती का मैं यही बोलूँगा, जिनका सिलेक्शन हो गया अच्छी बात है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे फिर भी उस भर्ती पर डाउट है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।